अध्याए पांच तुम्हारे बीच में से निकाला जाता है परंतु खमंड करते हो मैं तो शरीर के भाव से दूर था परंतु आत्मा के भाव से तुम्हारे साथ होकर मानो उपस्थिती की दशा में ऐसे काम करने वाले के विशे में याद किया देच चुका हूँ कि जब तुम और मेरी आत्मा हमारे प्रभु येशु की सामर्थ के साथ इकठे हो तो ऐसा मनुष्य हमारे प्रभु येशु के नाम से शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौपा चाए ता कि उसकी आत्मा प्रभु येशु के दिन में उत्थार पाए तुम्हारा घमंड करना अच्छा नहीं है क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर पूरे गुंधे हुए आटे को खमीर कर देता है पुराना खमीर निकाल कर अपने आपको शुद्ध करो कि नया गुंधा हुआ आटा बन जाओ ताकि तुम अखमीरी हो क्योंकि हमारा भी फसाह जो मसीह है बलिदान हुआ है सो आओ हम उत्सव में आनंद मनावे ना तो पुराने खमीर से और ना बुराई और दुष्टता के खमीर से परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से मैंने अपनी पत्री में तुम्हें लिखा है कि व्यभी चारियों की संगती ना करना ये नहीं कि तुम बिल्कुल इस जगत के व्यभी चारियों या लोभियों या अंधेर करने वालों या मूर्ती पूजगों की संगती ना करो क्योंकि इस दशा में तो तुम्हें जगत में से निकल जाना ही पड़ता मेरा कहना ये है कि यदी कोई भाई कहला कर व्यभी जारी या लोभी या मूर्ती पूज़र या गाली देने वाला या पियक कर या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगती मत करना वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी ना खाना क्योंकि मुझे बाहर वालों का न्याई करने से क्या खान क्या तुम फीतर वालों का न्याई नहीं करते परन तु बाहर वालों का न्याई परमेश्वर करता है इसलिए उसको कर्मी को अपने बीच में से निकाल दो झाल झाल